क्या आप CA बनना चाहते हैं और आप अपनी CA की जर्नी स्टार्ट करना चाहते हैं, या फिर आप CA की जर्नी ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं लेकिन आगे आने वाले लेवल्स के बारे में और भी ज्यादा क्लैरिटी पाना चाहते हैं, then this video is for you. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel और मैं हूं CA azfar khan. Yes, मैंने अपनी CA क्वालिफाई करी थी इन ईयर 2019 जब CA का ओल्ड सिलेबस होता था, लेकिन इसी साल से CA का नया कोर्स लॉन्च हुआ है जिसके बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाली हूँ। सो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा एंड I make sure कि इससे बेहतर वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पर नहीं मिलेगी रिगार्डिंग ca new course. जी हाँ, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो के साथ। तो CA बनने के लिए आपको ICAI का हाथ थामना पड़ता है। जी हाँ, the Institute of Chartered Accountants of India, जो कि एक सिंगल बॉडी है पूरे इंडिया में जो आपको CA बना सकती है, जो कि CA के एग्जाम्स पूरे इंडिया में कंडक्ट करती है। इसके डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस हैं इन ऑल ओवर इंडिया, अलग अलग स्टेट्स में, सिटीज में आपको ICAI की डिफरेंट ब्रांचेस देखने को मिल जाएंगी। लेकिन हाँ, ICAI के अलावा कोई और CA के एग्जाम्स कंडक्ट नहीं कर सकता है और यही एक बॉडी है जो आपको CA बना सकती है। ठीक है, अब जो CA है ना, it is a distance education program. Basically आप इसमें एनरोल कराने के बाद अपने कन्वीनियंस के हिसाब से पढ़ाई करते हैं और एग्जाम देते हैं। ठीक है, आपको कोचिंग लेनी है, सेल्फ स्टडी करनी है, दैट डिपेंड्स अपॉन यू, लेकिन हाँ, ये एक डिस्टेंस एजुकेशन प्रोग्राम होता है। बात करें लेवल्स की तो CA में टोटल तीन लेवल्स होते हैं, CA foundation level, CA inter level and CA final level. जैसे जैसे लेवल बढ़ता जाता है उस हिसाब से एग्जाम की डिफिकल्टी भी बढ़ती चली जाती है। और CA में आने के लिए आपके पास दो रूट्स हैं, CA foundation route and then direct entry route. सबसे पहले बात कर लेते हैं रिगार्डिंग CA Foundation Route. तो CA Foundation Route के थ्रू अगर आप CA में एंटर करना चाहते हैं देन सबसे पहले आप टेंथ पास करेंगे और टेंथ पास करने के बाद आप कभी भी CA फाउंडेशन के लिए खुद को ICAI के साथ रजिस्टर करा सकते हैं। उसके बाद आपको कम से कम चार महीने का स्टडी पीरियड कंप्लीट करना पड़ता है, उसके बाद ही आप CA फाउंडेशन एग्जाम देंगे। लेकिन आप CA फाउंडेशन के एग्जाम दे सकते हैं only after appearing in your twelfth के एग्जाम्स। ठीक है, ट्वेल्थ के एग्जाम में बैठने के बाद ही आप CA फाउंडेशन के एग्जाम्स देते हैं। CA फाउंडेशन क्रैक करने के बाद बारी आती है CA इंटर की। तो CA इंटर में आप एनरोल कराएंगे, उसके अलावा आपको आठ महीनों का स्टडी पीरियड कंप्लीट करना पड़ेगा। साथ के साथ आपको फोर वीक का IT and soft skill course भी कंप्लीट करना पड़ता है जो कि ICAI ही रन कराती है। तो आपने CA इंटर के लिए रजिस्टर कराया, आठ महीनों का स्टडी पीरियड कंप्लीट करा, अब बारी आती है आपके CA इंटर के एग्जाम्स देने की। तो CA इंटर में दो ग्रुप्स होते हैं, वो दोनों ही ग्रुप्स आपको क्लियर करने पड़ते हैं नेक्स्ट लेवल पर जाने के लिए, जो कि होता है आपका CA फाइनल। ठीक है, तो आपने इंटर के दोनों ग्रुप क्लियर कर लिए, अब बारी आती है CA फाइनल की। तो आप CA फाइनल में खुद को एनरोल कराएंगे, साथ के साथ आपको करनी पड़ेगी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग भी, जो कि होती है दो साल की। ठीक है, उसी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के दौरान आपको Self Paced Online मॉड्यूल्स भी कंप्लीट करने पड़ते हैं, जिसमें आपके टोटल चार पेपर्स आते हैं। डिटेल में आगे जाकर मैं सबके बारे में बताऊंगी, लेकिन आप एक ओवरव्यू यहाँ पर देख लीजिए। तो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के दौरान आपको Self Paced Online modules complete करने पड़ते हैं, साथ के साथ advanced IT and soft skill का कोर्स भी करना पड़ता है, जो कि फोर वीक्स का होता है। तो आपके दो साल की जो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है वो कंप्लीट होने के बाद आपको छह महीने का और वेट करना पड़ता है CA फाइनल के एग्जाम्स में बैठने से पहले। ठीक है, तो बेसिकली आप बोल सकते हो रजिस्ट्रेशन से लेकर ढाई साल आपको CA फाइनल के एग्जाम देने में लग जाते हैं। फिर आप CA फाइनल के दोनों ग्रुप्स में अपीयर होंगे, उसको क्रैक करेंगे and voila you are now a CA, ठीक है। और फिर आप अप्लाई करेंगे for the membership of ICAI। उसके बाद आपको मिल जाएगी ICAI की मेंबरशिप और उसके बाद आप अपने नाम के आगे CA लगा सकते हैं। जी हाँ, तो ये हो गया CA Foundation Route. इसके अलावा अगर आप Direct Entry Route के थ्रू CA में आना चाहते हैं देन यहाँ पर आपको ग्रेजुएट बनना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आपने कॉमर्स बैकग्राउंड से ग्रेजुएशन करी है देन यहाँ पर आपको 55% एग्रीगेट लाने पड़ेंगे इन ऑल द ईयर्स। और अगर आपने नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से ग्रेजुएशन करी है देन आपको एटलीस्ट 60% मार्क्स लाने पड़ेंगे in all the years aggregate करके, तभी आप Direct Entry Route के लिए एलिजिबल होंगे। इसमें बेसिकली क्या होता है ना कि आपको CA फाउंडेशन नहीं देना पड़ता, उसके अलावा बाकी सारे जो स्टेप्स है ना वो सेम होते हैं। तो बेसिकली ये रूट होता है फॉर द ग्रेजुएट्स। उसके अलावा अगर आपने CS या फिर CMA का इंटर लेवल क्रैक कर रखा है तब भी आप Direct Entry Route के लिए एलिजिबल हैं। आपका CA Foundation Level एग्जाम्प्ट हो जाता है, आपको CA इंटर से डायरेक्ट पढ़ाई करनी पड़ती है, इसलिए इसको Direct Entry Route भी कहा जाता है। अब अगर आप लास्ट लेग में है ऑफ योर ग्रेजुएशन, मतलब आप ग्रेजुएट नहीं है लेकिन होने वाले हैं, स्टिल आप ICAI के साथ खुद को प्रोविजनली रजिस्टर करा सकते हैं। उसके लिए अलग डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, अगर आप चाहते हैं तो उसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो है, और वीडियो चाहते हैं देन आप मुझे बता सकते हैं। तो बेसिकली क्या होगा ना Direct Entry Route में कि आपको डायरेक्ट CA इंटर के लिए खुद को रजिस्टर कराना पड़ेगा, बाकी सारे जो स्टेप्स हैं वो सेम रहने वाले हैं, ठीक है। ये हो गई रूट्स की बारी। अब हम हर लेवल के बारे में डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। Now let's start with CA Foundation. तो CA फाउंडेशन में आपके टोटल चार पेपर्स होते हैं, accounting, business laws, mathematics and economics. तो पहले दो पेपर्स होते हैं आपके सब्जेक्टिव टाइप, मतलब आपको उसमें पूरे पैराग्राफ में आंसर देना पड़ता है। बाकी के दो पेपर्स यानी पेपर नंबर थ्री एंड फोर आपके होते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप, उसमें एमसीक्यू क्वेश्चंस आते हैं और वहां पर नेगेटिव मार्किंग भी होती है जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट की। तो अगर आपका कोई भी आंसर गलत होता है तो आपके zero point two five percent marks cut हो जाते हैं। उसके अलावा पास होने के लिए आपको हर सब्जेक्ट में 40% और एग्रीगेट में 50% मार्क्स लाने पड़ते हैं अगर आप CA फाउंडेशन में पास होना चाहते हैं, ठीक है। बात करते हैं CA Inter Level की। तो CA Inter Level में ना आपके टोटल छह पेपर्स होते हैं और वो छह पेपर्स बटे होते हैं दो ग्रुप्स में। तो हर ग्रुप्स में आपको मिलेंगे तीन तीन पेपर्स। सब्जेक्ट्स की बात करूँ तो यहाँ पर आपको सब्जेक्ट्स देखने को मिलते हैं accounting, law, taxation, costing, auditing, ठीक है। तो आप स्क्रीन पर भी सारे सब्जेक्ट्स देख सकते हैं। ये टोटल आपके छह सब्जेक्ट्स होते हैं और आपको पास करने के लिए इसमें 40% individual and 50% aggregate marks लाने पड़ते हैं। और ये आपके पास चॉइस है कि आप अगर एक एक ग्रुप करके निकालना चाहते हैं देन वो कर सकते हैं, अगर आपको दोनों ग्रुप एक साथ देने हैं तो वो भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, ठीक है। यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी हो सकती है इन केस किसी भी पेपर में आपके एमसीक्यू आते हैं तो। यहाँ पर एग्जेम्पशन भी आपको मिलती है। एग्जेम्पशन की चीज़ मैं आपको बाद में बताऊंगी क्योंकि वो CA फाइनल में भी एप्लीकेबल होती है। अब हम बात कर लेते हैं regarding self paced online modules जो कि नए कोर्स में लॉन्च हुआ है। तो बेसिकली इसमें टोटल आपके चार पेपर्स होते हैं, मतलब चार सेट होते हैं। दो जो आपके सेट होते हैं ना, सेट ए एंड बी, वो होते हैं आपके कंपल्सरी, जो सब्जेक्ट दिए गए हैं आपको वही पढ़ने पड़ेंगे। लेकिन जो set C and set D होता है ना वो इलेक्टिव हैं, वहाँ पर काफ़ी सारे आपको चॉइसेस दी जाती हैं। सेट सी में आपको दस सब्जेक्ट्स के बीच में चॉइस दी जाती है और सेट डी में आपको टोटल चार सब्जेक्ट्स की चॉइस दी जाती है। तो जो भी आपको ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है ना सब्जेक्ट, आप वो चूज़ कर सकते हैं for set C and set D, ठीक है। तो Self Paced Online Modules होते हैं ना, उसके लिए आपको ई बुक्स प्रोवाइड करी जाएंगी। उसके अलावा आपको वीडियो लेक्चर्स भी दिए जाएंगे जो कि आपको कंपलसरी अटेंड करने पड़ेंगे, क्योंकि वहाँ पर मिनिमम लर्निंग आवर्स का क्राइटेरिया होगा। उसके अलावा इसमें जो एग्जाम्स होंगे ना वो ऑनलाइन होंगे और आपको एमसीक्यू पूछे जाएंगे और पास करने के लिए आपको हर सब्जेक्ट में, हर सेट में 50% मार्क्स मिनिमम लाने पड़ेंगे। बात कर लेते हैं सबसे टफ लेवल की, जो कि है CA फाइनल। तो CA फाइनल में अगेन आपके टोटल छः पेपर्स होते हैं जो कि दो ग्रुप्स में बटे होते हैं। आपका तीन पेपर्स का एक ग्रुप होता है, देन तीन पेपर्स का एक ग्रुप होता है। सब्जेक्ट्स की बात करूँ तो जो आपने CA इंटर में सब्जेक्ट्स पढ़ रखे हैं ना, काफ़ी हद तक वही आते हैं, लेकिन उसका एडवांस्ड वर्जन आता है, ठीक है। तो जैसे कि आपको फाइनेंशियल रिपोर्टिंग पढ़नी पड़ेगी जो कि एडवांस अकाउंटिंग होती है, एडवांस कॉस्टिंग पढ़नी पड़ेगी, एडवांस ऑडिटिंग पढ़नी पड़ेगी। टैक्सेशन के यहाँ पर दो सब्जेक्ट्स होते हैं, डायरेक्ट टैक्सेशन का एक सब्जेक्ट होता है, देन इनडायरेक्ट टैक्सेशन का भी अलग सब्जेक्ट होता है। बेसिकली टोटल यहाँ पर छह सब्जेक्ट्स होते हैं, आप स्क्रीन पर भी इनको देख पाएंगे। पास होने के लिए सेम चीज़ है, आपको फोर्टी परसेंट इंडिविजुअल सब्जेक्ट में एंड देन फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट लाना पड़ेगा। अगेन सेम चॉइस आपके पास है, आप चाहें तो एक एक ग्रुप करके क्लियर कर सकते हैं या फिर आप दोनों ग्रुप के एग्जाम्स एक साथ दे सकते हैं। जहाँ पर भी जिस भी सब्जेक्ट्स में आपको एमसीक्यू देखने को मिलेंगे उस पर आपका नेगेटिव मार्किंग भी अप्लाई होगी। अब मैं एग्जाम्पशन की बात कर लेती हूँ, क्योंकि एग्जाम्पशन थोड़ी एक ऐसी चीज़ है जो कि काफ़ी लोगों को समझ नहीं आती। तो बेसिकली एग्जाम्पशन में क्या होता है ना, इन केस आपने CA इंटर या फिर CA फाइनल के किसी भी सब्जेक्ट में सिक्सटी परसेंट या फिर उससे ज़्यादा मार्क्स लेकर आ गए आप, ठीक है, तो वो पेपर आपका एग्जाम्प्ट हो जाता है फॉर द नेक्स्ट थ्री अटैम्प्ट्स। तो आगे के आने वाले तीन अटैम्प्ट्स के लिए आपका वो पेपर एग्जाम्प्ट हो जाएगा, आपको वो फिर से नहीं देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप आगे आने वाले तीन अटैम्प्ट्स में वो ग्रुप नहीं क्लियर कर पाए तो वो आपकी एग्जाम्पशन लैप्स हो जाती है, लेकिन आपके पास ऑप्शन है कि आप उसको रिटेन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने एग्जाम्पशन को रिटेन करना चाहते हैं ना, देन आपको बाकी बचे पेपर्स में फिफ्टी परसेंट मार्क्स इंडिविजुअली लेकर आना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक नई चीज़ है एग्जाम्पशन के बारे में। अब बात करते हैं आर्टिकलशिप की, जो कि सबसे ज़्यादा टाइम लेती है आपका पूरा CA Course में। आर्टिकलशिप होती है आपके दो साल की, जो कि आप करते हैं only under a CA in practice. आपको CA इन प्रैक्टिस के अंदर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग लेनी पड़ती है, जिसको हम आर्टिकलशिप बोलते हैं, और उसमें आपको स्टाइपेंड भी मिलता है जो कि काफ़ी कम होता है। उसके अलावा यहाँ पर आपको अलग अलग काम सीखने को मिलता है, आपको ऑप्शन दिया जाता है, चाहे तो आप एक फर्म में काम कर सकते हैं या फिर आप बिग फोर जैसे फर्म्स में भी काम कर सकते हैं, इट डिपेंड्स अपॉन यू. उसके अलावा यहाँ पर आपको इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का भी ऑप्शन दिया जाता है। इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग में बेसिकली आपको CA इन प्रैक्टिस के अंदर काम नहीं करना पड़ता है, लेकिन आप इंडस्ट्री के अंदर जाकर काम सीख सकते हैं और आप अपनी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग स्टार्ट कर सकते हैं only after completing your first year of articleship, ठीक है। फर्स्ट ईयर ऑफ आर्टिकलशिप आपको करनी ही पड़ेगी, एक साल आपको आर्टिकलशिप करनी ही पड़ेगी, उसके बाद ही आप इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग की तरफ जाएंगे, और वो होती है कम से कम नौ महीने से लेके बारह महीने। तो वो आप पर डिपेंड करता है कि आप कितने टाइम की करना चाहते हैं, minimum nine months and then twelve months, वो भी आपकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग में ही काउंट होती है, ठीक है। तो ये हो गई बात regarding articleship and industrial training. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये दोनों चीज़ें, क्योंकि यही आपका फ्यूचर डिसाइड करने वाले हैं। जितना अच्छा काम सीखोगे उतना ज़्यादा अच्छा जाकर आगे काम करोगे और ऑब्वियसली क्लाइंट भी पैसे देंगे आपको। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपनी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग को बहुत ही सीरियसली लेना। बात करूँ एग्जामिनेशन क्राइटेरिया की, देन CA के एग्जाम साल में दो बार कंडक्ट होते हैं, मई में एंड देन नवंबर में, ठीक है। बट कुछ टाइम से ऐसा भी हो रहा है कि CA फाउंडेशन के एग्जाम्स जून एंड दिसंबर में हो रहे हैं, बट वैसे वो भी मई एंड नवंबर में ही होते थे।
बट आगे जाकर आपको देखने को मिल सकता है कि साल में तीन बार एग्जाम्स भी कंडक्ट हों, ये चीज़ भी हो सकती है। उसके अलावा इन केस अनफॉर्चुनेटली आप CA फाइनल का कोई भी ग्रुप नहीं क्लियर कर पा रहे, आप ऑलमोस्ट CA हैं, हाफ CA हैं, ठीक है, आप CA नहीं बन पाए हैं, लेकिन आपको सब कुछ पता है, आप सिर्फ CA फाइनल क्रैक नहीं कर पा रहे, देन आपके पास एक ऑप्शन है कि आप बिजनेस अकाउंटिंग एसोसिएट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसके अंडर आपको सर्टिफिकेट मिलेगा एंड उस सर्टिफिकेट के बेसिस पर आप इंडस्ट्री में जाकर, मार्केट में जाकर जॉब भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक नई चीज़ आई है CA के न्यू कोर्स में। तो ये हो गई ca course के बारे में पूरी डिटेल्स। आई नो बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी हैं जो कि मैंने इस वीडियो में इंक्लूड नहीं करी क्योंकि अदरवाइज वीडियो एक या फिर दो घंटे की हो सकती थी। तो अगर आपके अभी भी कोई डाउट्स बचे हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। I will try my best कि मैं उसके ऊपर वीडियो लेकर आऊँ। उसके अलावा CA के ऊपर बहुत सारे वीडियोज़ ऑलरेडी अवेलेबल है ऑन माई चैनल। कोई भी कंफ्यूजन होती है सिंपली मेरे चैनल पर जाकर सर्च कर लेना उस टॉपिक को, आपको कोई ना कोई वीडियो जरूर मिल जाएगी। इन केस नहीं मिलती है देन उसके ऊपर मैं नई वीडियो लेकर आ सकती हूँ, क्योंकि पहले के वीडियोस काफ़ी सारे ऐसे हैं जिसमें मैंने ओल्ड कोर्स के बारे में बात करी है। तो अगर न्यू कोर्स के ऊपर आपको कोई और वीडियो चाहिए देन आप मुझे बताना कमेंट सेक्शन में, मैं उसके ऊपर भी वीडियो लेकर आऊँगी। इन केस इस वीडियो ने आपकी किसी भी तरीके से हेल्प करी हो, प्लीज़ इस वीडियो को बहुत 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 सारा शेयर करना, इसको लाइक करे बिना प्लीज़ मत जाना, ठीक है। लाइक करना, इसको शेयर करना and do not forget to subscribe to my YouTube channel as well. मैं Instagram एंड Linkedin पर भी सुपर एक्टिव हूँ, अगर आप मेरी पर्सनल साइट देखना चाहते हैं देन आप यहाँ पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, इंटरेस्टिंग रील्स भी आपको देखने को मिलेंगी। सो जी हाँ, this is all about this video. Thank you so much मेरे साथ एंड तक बने रहने के लिए, and I will come up with another video next time. Till then bye bye and अल्लाह हाफिज़।